हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको चार अलग अलग फ्लेवर की लस्सी बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही नई नई रेसिपी के लिए Gujarati KitchenHindi को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी गुजराती में देखना चाहते हैं तो गुजराती किचन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। तो सबसे पहले बनाएंगे हम dry fruit lassi. Dry fruit lassi बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक ब्लेंडिंग जार। आपके पास जो भी ब्लेंडर जार अवेलेबल है उसे ले लीजिए, जिसमें जूस बनाते हैं। उसके अंदर डालेंगे three fourth cup three fourth cup दही। दही हमें बहुत खट्टा नहीं लेना है। उसके अंदर डालेंगे दो बड़े चम्मच चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद अभी हमें डालना है बर्फ़ के टुकड़े। पानी के ऐड नहीं करेंगे, चार पांच बर्फ़ के टुकड़े ऐड करके उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से गाढ़ी लस्सी बनके तैयार हो गई है। अगर आप प्लेन पीना चाहें तो ऐसे ही डायरेक्ट पी सकते हैं। ऊपर से थोड़े ड्राई फ्रूट यानी कि काजू बादाम और पिस्ते लिए हैं, उसको एक बार मिक्स करेंगे। तो दूसरा ग्लास ले लीजिए, उसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी टूटी फूटी, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है। दूसरे ग्लास में एक से दो बार ऐसे ट्रांसफ़र कर लीजिए ताकि ड्राई फ्रूट बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि हमारी ये लस्सी बनके तैयार है। फिर से ऊपर से थोड़े बहुत ही ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। तो ये हमारी ड्राई फ्रूट लस्सी बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए दूसरी रेसिपी बनाना स्टार्ट करेंगे। दूसरी हम बनाएंगे मैंगो लस्सी, जो अभी सबको बहुत ही पसंद आती है। मैंगो लस्सी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ब्लेंडिंग जार। उसके अंदर हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप दही। उसके बाद हमें ऐड करना है कट की हुई मैंगो। उससे पहले हम थोड़ा सा चीनी डालेंगे, करीब दो चम्मच जितना। और अभी हमें ऐड करना है कटी हुई पक्की मैंगो। मैंगो अच्छे से पकी हुई चाहिए और मैंने अल्फांसो ली है और एक छोटी सी साइज़ के लिए है, थोड़े टुकड़े बचा के रखे हैं। उसके बाद हमें डालने हैं थोड़े बर्फ़ के टुकड़े और फिर से हमें अच्छे से ब्लेंड ब्लेंड कर लेना है। पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। तो ये हमारी मैंगो लस्सी भी बहुत ही अच्छे से क्रीमी गाढ़ी बन के तैयार हो चुकी है। ऊपर से थोड़े मैंगो के टुकड़े डालेंगे ताकि देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगे और ऊपर से थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट। तो आप देखेंगे कि बहुत ही स्वादिष्ट हमारी ये मैंगो लस्सी भी बनके तैयार हो चुकी है। तो अभी हम बनाएंगे रोज़ लस्सी। रोज़ लस्सी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ब्लेंडिंग जार।
उसके अंदर अभी हमें ऐड करना है थ्री फोर्थ कप जितना दही। दही मैंने थ्री फोर्थ कप लिया है। उसके बाद अभी हम ऐड करेंगे चीनी। चीनी भी दो चम्मच जितना ऐड करना है। उसके बाद हमें चाहिए रोज़ सिरप, जिसे रूह अफ़ज़ा भी बोला जाता है, तो वो हमें चाहिए दो बड़े चम्मच। अगर आपको ज़्यादा उसका फ्लेवर पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमें डालना है बर्फ़ के टुकड़े और अच्छे से फिर से ग्राइंड कर लेना है। तो ये हमारी रोज़ लस्सी भी बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो चलिए उसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट और रोज़ सिरप इस तरीके से डाल देंगे ताकि देखने में भी बहुत ही अच्छी लगे। ऊपर से थोड़ी टूटी फूटी और ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो ये हमारी रोज़ लस्सी भी ठंडी ठंडी बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए अभी हम दूसरी लस्सी बनाना स्टार्ट करेंगे, वो है चॉकलेट लस्सी। वो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, बहुत ही टेस्टी ये लस्सी भी लगती है। चॉकलेट लस्सी बनाने के लिए फिर से हम लेंगे एक ब्लेंडिंग जार, उसके अंदर डालेंगे थ्री फोर्थ कप जितना दही। उसके बाद डालना है चॉकलेट सिरप। आप कोई भी चॉकलेट सिरप ऐड कर सकते हैं। तो वो दो बड़े चम्मच हम डालेंगे चॉकलेट सिरप। उसके बाद डालना है आधा चम्मच कोको पाउडर। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप कोई भी चॉकलेट डेयरी मिल्क डाल सकते हैं। और उसको अभी हमें ब्लेंड कर लेना है। थोड़े बर्फ़ के टुकड़े ऐड करेंगे और दो चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। तो चलिए इसको भी अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। तो ये हमारी चॉकलेट लस्सी भी अच्छे से ब्लेंड हो चुकी है। तो अगर ये हमारी चॉकलेट लस्सी भी अच्छे से ब्लेंड हो चुकी है, ग्लास में सर्व करेंगे। आप देखेंगे कि बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। ऊपर से चॉकलेट इस तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे ताकि दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगे। तो ये चारों लस्सी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। नीचे कमेंट सेक्शन में आपके फीडबैक अवश्य दे। तो मिलती हूँ आपको ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।